हेलो एवरीवन, आज हम करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 18B, जिसमें हम ये सीखेंगे कि जो बार ग्राफ्स होते हैं उसको बनाते कैसे हैं। कौन से ग्राफ्स, ये चीज़ आपको याद रखनी है। नाम क्या है इसका, बार ग्राफ। अब इसको करने के लिए आपको सिर्फ छोटी सी नॉलेज की जरूरत है, जो कि हम जैसे कि ग्राफ्स वगैरह बनाते थे ना, जैसे ये हमारा ग्राफ होता था और यहाँ हम वैल्यूज पुट करते थे, ये हमारा जीरो होता था, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, यहाँ ऊपर की तरफ one two three four five, ये हमारी वाई एक्सिस होती थी और ये हमारी एक्स एक्सिस होती थी, ठीक है। और ये हमारी नेगेटिव एक्स एक्सिस होती थी क्योंकि इसमें minus one, minus two, minus three, minus four, यहाँ minus one, minus two, minus three, minus four, इस तरीके की वैल्यूज होती थी। तो जैसे अगर कोई हमें पॉइंट प्लॉट करना था, मान लेते हैं हम टू कॉमा थ्री, कितना टू कॉमा थ्री कोई पॉइंट प्लॉट करना था तो क्या होता था, एक्स का हमें टू यहाँ तक जाना था और फिर वाई की तरफ थ्री पॉइंट, तो ये हमारा पॉइंट हो जाता था टू कॉमा थ्री, ठीक है। अब इसी तरीके से, सेम तरीके से, ठीक है, बस सिर्फ फर्क क्या हो जाएगा आपका, जैसे यहाँ वन लिखा हुआ है तो इस वन की जगह आपको ये जो class interval है वो लिखनी पड़ेगी। ये चीज आपको याद रखनी है। क्या याद रखना है कि जहां पर आपका जो ये क्या कहते हैं, जहां पर जैसे हमने वन लिखा है तो वहां पर आपका क्या आ जाएगा, वहां आ जाएगा आपका class interval आ जाएगा, ठीक है। class interval आएगा, कैसे आएगा चलिए मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो हम पहले सबसे पहले यही सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या ड्रॉ करना है, एक्स एक्सिस, सेम वही जैसे आप ग्राफ के लिए ड्रॉ करते थे, और एक आपको वाई एक्सिस ड्रॉ कर लेनी है, ठीक है। हाँ, और आपको याद रखना है कि एक्स एक्सिस की तरफ आपके ब्लॉक्स आएंगे और वाई एक्सिस की तरफ आपकी frequency प्लॉट होगी, ये चीज याद रखना है। वाई एक्सिस में क्या होगा आपका, frequency प्लॉट होगी, ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। वाई एक्सिस में frequency और एक्स एक्सिस में आपके class interval होंगे, ठीक है, class interval.
ओके, तो बेसिकली जब हमारा यहाँ से क्लास कहाँ से कहाँ से टेन से फिफ्टीन है, तो हम यहाँ पर एक ले लेते हैं, फाइव फाइव का गैप ले लेते हैं, टेन, और ये हो गया फिफ्टीन, हो गया। उसके बाद आपका कौन सा आ गया ट्वेंटी, फिर आपका आ जाएगा ट्वेंटी, सब बस ये काउंट करते जाओ, फिर आएगा आपका ट्वेंटी फाइव। जितने का गैप हो आप उतने का ये लेते जाइए। फिर आपके पास कितना है, थर्टी है, फिर आपके पास है थर्टी फाइव, एंड थोड़ा सा और एक्सटेंड कर दें, फिर आएगा आपके पास फोर जीरो। अब यहाँ पर क्योंकि ये थोड़ा सा ग्राफ छोटा लग रहा है, तो यहाँ वैल्यूज आपकी कैसी कैसी होनी चाहिए, मान लेते हैं हम ट्वेंटी से शुरू कर रहे हैं क्योंकि मिनिमम वैल्यू ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी हो गया, ठीक है। टेन टेन का गैप अगर हम लेते हैं, ट्वेंटी का गैप लेते हैं या टेन टेन की, ये आपकी चॉइस है, आपको किसका ग्राफ लेना है, आ, आ, कितने का गैप लेना है। जैसे ट्वेंटी है, हमने यहाँ ले लिया फोर्टी, फिर आपका आ गया सिक्सटी, फिर आपका आ गया एट्टी आ जाएगा, और फिर आएगा आपका हंड्रेड, ठीक है। इससे ज्यादा का वैल्यूज है ही नहीं हमारे पास, आ, तो चलिए ठीक है। तो सबसे पहले हमारे को क्या लेना था, आपके टेन टू फिफ्टीन वाले में देखिए ट्वेंटी है, कितना है यहाँ पर जो टेन टू आपके फिफ्टीन वाले में यहाँ वैल्यू दे रखी है ट्वेंटी, तो बस ट्वेंटी आपको ट्वेंटी तक का आपको वो बना लेना है, ड्रॉ कर लेना है। ट्वेंटी ये रहा, तो यहाँ से यहाँ तक का आपका ये ड्रॉ हो गया, ये पहला बार ग्राफ बन गया, ठीक है। ओके, फिर फिफ्टीन से लेके ट्वेंटी तक सेवेंटी है, तो पहले फिफ्टीन टू ट्वेंटी ये रहा, यहाँ तक होना चाहिए। सेवेंटी कहाँ पे आएगा, कुछ इस जगह पर, तो हम यहाँ पर आपका ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। फिफ्टीन और थोड़ा सा और ये फिफ्टीन से ट्वेंटी तक सेवेंटी तक गया। बस आपको हाइट वहां तक मेजर कर ली है कि कितने नंबर है, सेवेंटी है तो हमने यहाँ सेवेंटी तक कर लिया। अब उसके बाद कितना है, एट्टी, तो नेक्स्ट में आपका कहाँ तक टेबल ग्राफ जाना चाहिए, एट्टी तक जाना चाहिए। और नेक्स्ट class interval कहाँ तक है, ट्वेंटी फाइव तक, तो वो ट्वेंटी फाइव तक चला जाएगा। उसके बाद आपका कितने पे आ रहा है, सिक्सटी आ रहा है, ट्वेंटी फाइव से थर्टी, तो आप जो है ट्वेंटी फाइव से सिक्सटी तक ले लो। ट्वेंटी फाइव से आपका थर्टी है ना, तो थर्टी ले लो, ठीक। उसके बाद हमारे पास क्या है, थर्टी से थर्टी फाइव में ट्वेंटी तक है, तो अगेन आपको ट्वेंटी ये ले लेना है, आ गया। और उसके बाद थर्टी फाइव से फोर्टी के बीच में फिफ्टी है, तो हल्का सा यहाँ से छोटा होगा तो यहाँ तक आपका फिफ्टी आ जाएगा। आ गया। तो इस तरीके से हम जो है आपके ग्राफ्स प्लॉट करते हैं, समझ गए। और इस तरीके से ग्राफ का प्लॉट को ही हम बार ग्राफ्स कहते हैं, बार ग्राफ कहते हैं। बात समझ आ गई। आ, क्या करना है, एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस पर आपको क्लास इंटरवल्स इस तरीके से जितना उनमें गैप हो, जैसे टेन से फिफ्टीन में फाइव का गैप है तो टेन आया, फिफ्टीन आया, फिर ट्वेंटी, फिर इस तरीके से आपको यहाँ वैल्यूज एक्स एक्सिस पर प्लॉट करनी है और वाई एक्सिस पे इस तरीके से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन में अगर हम देखें, आपको यहाँ पर भी वही बनाना है फिर से। आ, आपको थर्टी स्टूडेंट्स हैं in a class test and histogram ही बनाना है ना, बार ग्राफ कह लो या histogram, दोनों एक ही चीज है आपकी, ठीक है। तो चलिए ड्रॉ कर लेते हैं। सबसे पहले क्या ड्रॉ करना है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, ठीक है। ये हमने ड्रॉ कर ली एक्स एक्सिस। थोड़ी सी इसको नीचे ले लेते हैं क्योंकि हमारा जो है ये, ये ना, चलिए ये, ये रहा, क्योंकि नेगेटिव वैल्यूज का हमारे कुछ यूज नहीं है तो हम ये कर लेते हैं। एक किंक भी होता है, वो इस तरीके का जिगजैग होता है, वो मैं बता दूंगा इसका यूज क्या है। बेसिकली इसको हम किंक बोलते हैं, इसका यूज होता है, मान लेते हैं क्योंकि हमारा ग्राफ तो चार से शुरू हो रहा है, तो उसके पहले की वैल्यूज हम ना लिख के डायरेक्ट हम ये बना देंगे तो ये चीज अंडरस्टूड हो जाएगी कि जीरो से चार तक की वैल्यूज की हमें जरूरत नहीं थी, इसलिए हमने उन्हें लिखा नहीं है। बस आप इस सिंबल से ये चीज बता सकते हो, ठीक है। चलिए, तो हमारा जो ये यहाँ पर कितने कितने का चल रहा है, फोर टू एट है, तो हमने कितने कितने का लेना है, फोर का ले लेना है, और फिर यहाँ पर जो आएगा एट, फिर नेक्स्ट कितना आएगा ट्वेल्व, फिर उसके बाद कितना आना चाहिए सिक्सटीन, फिर उसके बाद आना चाहिए ट्वेंटी, और ये आपका हो गया खत्म एक्स एक्सिस, और ऊपर की तरफ आपका आएगा वाई एक्सिस, ठीक है। अब टू से शुरू हो रहा है तो यहाँ ले लेते हैं हम टू, फिर फोर, फिर सिक्स, फिर एट, फिर टेन, फिर ट्वेल्व और फिर फोर्टीन, क्योंकि मैक्सिमम वैल्यू थर्टीन है तो फोर्टीन तक इनफ है, थर्टीन हमारा। चलिए ठीक है। अब फोर टू एट में आपका टू का बनेगा तो टू का बना लो, टू इतना ही है। फोर टू एट में आपका जो है, एक सेकेंड, हाँ फोर टू एट में आपका इतना ही है, तो यहाँ से ये उठाया और ये बना लिया, ठीक है।
उसके बाद आपका है सेवन, एट से ट्वेल्व में सेवन है तो सेवन तक लेके चले जाओ, एट से हल्का सा नीचे होगा तो ये ले हमने बना दिया ये सेवन, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखें ट्वेल्व टू सिक्सटीन में हमारा थर्टीन है, तो यानी कि कहाँ से कहाँ तक जाना है, फोर्टीन से नीचे होना चाहिए, सिक्सटीन तक। ये लीजिए, ये आपका बन गया। अब सिक्सटीन टू ट्वेंटी कितना है, एट, तो कोई बात नहीं, एट देख लो, इससे हल्का सा बड़ा होना चाहिए, तो ये रहा एट, ठीक है। तो ये बन गया आपका histogram. क्वेश्चन नंबर टू भी सॉल्व हो गया। सिंपल है, ज्यादा कुछ नहीं करना है आपको, बस इतना याद रखना है frequency वाई एक्सिस में आएंगी और class interval की वैल्यूज एक्स एक्सिस में आपको लेनी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम, क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं। तो सेम ही है वही, चलिए मैं बता देता हूँ क्या करना है। हमने एक्स एक्सिस ड्रॉ करी और मैं नीचे ही लूंगा ताकि क्या है हमारा histogram जो है अच्छे से ड्रॉ हो जाए, ठीक है। वैल्यूज ले लेते हैं हम, हमारी एक्स एक्सिस पे कौन सी आएंगी, थर्टी फाइव। मैंने क्या कहा, जब किंक लगा दो, किंक का यूज क्या है आपका, किंक का यूज होता है कि जैसे थर्टी फाइव से जीरो से थर्टी फाइव तक की वैल्यूज हमने यूज यहाँ लिखनी तो है नहीं, अगर लिखेंगे तो ग्राफ लंबा बनेगा, तो हम उन्हें ना लिखकर सिर्फ ये सिंपल से हम अगर हम लिख देंगे तो वो चीज भी ये बता देती है कि जो थर्टी फाइव तक की वैल्यूज है हमें उनका यूज नहीं है। तो हमने थर्टी फाइव बनाया, यहाँ फोर्टी, फोर्टी फाइव हो गया, फिफ्टी, फिफ्टी फाइव, सिक्सटी और सिक्सटी फाइव, ये हो गया हमारा एरो, ये एक्स एक्सिस। और वाई एक्सिस की जब हम बात कर रहे हैं तो वाई एक्सिस में आपकी frequency आनी है, तो फिर से वही हम कितने कितने का गैप ले ले रहे हैं, टू टू का गैप ले ले रहे हैं। तो यहाँ से हो गया आपका टू, फिर आपका फोर, फिर सिक्स, फिर एट, फिर टेन, फिर ट्वेल्व, फिर फोर्टीन और फिर सिक्सटीन, क्योंकि इसके इससे ज़्यादा मैक्सिमम वैल्यू फिफ्टीन ही है तो इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। चलिए थर्टी फाइव से फोर्टी तक में हमारी frequency कितनी है, सिक्स, तो हमें यहाँ से यहाँ तक छः तक जाना है। कितने तक, छः तक जाना है, तो ये रहा सिक्स।
अब फोर्टी से फोर्टी फाइव नौ नाइन है तो हम फोर्टी से फोर्टी फाइव नाइन चले जाते हैं। नाइन। चलिए फोर्टी फाइव से फिफ्टी तक फिफ्टीन तक गया हुआ है तो हम यहाँ से ऊपर थोड़ा सा बड़ा ग्राफ बनेगा, बन गया। चलिए फिफ्टी से फिफ्टी फाइव में आपका आएगा फोर्टीन, तो फोर्टीन देख लेते हैं हम, फिफ्टीन से थोड़ा सा छोटा होगा। चलिए फिफ्टी फाइव से सिक्सटी तक पाँच कम है इसमें, लेकिन फाइव हो गए, ये रहा आपका फाइव। सिक्सटी से सिक्सटी फाइव के लिए आपका आएगा वन, तो ये रहा वन आ गया, ठीक है। चलिए।